सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to Loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 22 जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है हिंदी विषय से और इसमें आज हम एकांकी ऐसे ऐसे के भाग दो के बारे में समझेंगे और इस नाटक का मजा लेंगे। तो आपको याद है ना कि पिछली worksheet में हमने एक बहुत बढ़िया एक्टिविटी की थी, हमने उसकी बैठक का एक चित्र बनाया था। मोहन जहां पर मोहन की जो बैठक थी ना घर की, उसका एक चित्र बनाया था, थी ना मजेदार। आज अब हम अपना नाटक शुरू करेंगे और आप देखिएगा कि आपको वो सुनकर मजा भी आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। पिछले कार्यपत्रक में हमने जाना कि एकांकी का अर्थ होता है एक ही अंक में पूरा होने वाला नाटक। सरल शब्दों में कह सकते हैं कि छोटा नाटक जिसमें एक ही अंक हो। ऐसे ऐसे पाठ में मोहन एक तख्त पर लेटा है। आठ नौ वर्ष के लगभग उसकी उम्र होगी। तीसरी क्लास में पढ़ता है। इस समय बड़ा बेचैन जान पड़ता है। बार बार पेट को पकड़ता है। उसके माता पिता पास बैठे हैं और अब आगे तो मां कहती है पुचकार कर, ना ना अभी ठीक हुआ जाता है, अभी डॉक्टर को बुलाया है ना, ले तब तक सेक ले। चादर हटाकर पेट पर बोतल रखती है, फिर मोहन के पिता की ओर मुड़ती है। इसने कहीं कुछ अंट-शंट तो नहीं खा लिया? पिता, कहां कुछ भी नहीं, सिर्फ एक केला और एक संतरा ही तो खाया था। अरे यह तो दफ्तर से चलने तक कूदता फिरता रहा था। बस अड्डे पर यकायक बोला, पिताजी मेरे पेट में तो कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है। मां, कैसे? पिता, बस ऐसे ऐसे करता रहा। मैंने कहा अरे गड़गड़ होती है? तो बोला नहीं। फिर पूछा चाकू सा चुभता है? तो जवाब दिया नहीं। गोला सा फूटता है? तो बोला नहीं। जो पूछा उसका जवाब नहीं, बस एक ही रट लगाता रहा, कुछ ऐसे ऐसे होता है। मां हंसकर, <laughs> हंसी की हंसी, दुख का दुख, ये ऐसे ऐसे क्या होता है? कोई नई बीमारी तो नहीं? बेचारे का मुंह कैसे उतर गया है, हवाइयां उड़ रही हैं।
पिता, अजी एकदम सफेद पड़ गया था, खड़ा नहीं रहा गया, बस में भी नाचता रहा, मेरे पेट में ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे होता है। मोहन जोर से कराकर, माँ, ओ माँ। माँ, ना ना मेरे बेटे, मेरे लाल, ऐसे नहीं। अजी जरा देखना, डॉक्टर क्यों नहीं आया? इसे तो कुछ ज्यादा ही तकलीफ जान पड़ती है। ये ऐसे ऐसे कोई बड़ी खराब बीमारी तो नहीं है ना? देखो ना कैसे लोट रहा है, जरा भी कल नहीं पड़ती। हींग, चूरन, पीपरमेंट सब देख चु, दे चुकी हूं, वैद्य जी भी आ जाते। तो देखा आपने कि किस तरह से आ, माँ और पिताजी और मोहन का सीन यहाँ पर चल रहा है। वो वो बेचारा पेट के दर्द से कर रहा रहा है, उसे भी नहीं मालूम कि उसके पेट में आखिर हो क्या रहा है। वो तो बस एक ही रट लगाया हुआ है, ऐसे ऐसे मेरे पेट में ऐसे ऐसे हो रहा है, ऐसे ऐसे। क्या आपके पेट में कभी ऐसे ऐसे होता है? देखिए कई बार समझ नहीं आता, जब पेट में दर्द होता है तो हम उसको बयान नहीं कर पाते कि कैसे कैसे हो रहा है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने प्रश्नोत्तर की ओर और, और इन प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करते हैं। पहला प्रश्न है, पाठ में ऐसे ऐसे जानने के लिए पिता ने मोहन से क्या-क्या सवाल किए? तो इसका उत्तर है कि पिताजी ने मोहन से पूछते हैं कि गड़गड़ की आवाज तो नहीं हो रही है, फिर पूछते हैं चाकू जैसी चुभन हो रही है, फिर वह पूछते हैं कि गोला जैसा फूट रहा है। इसके बाद है दूसरा प्रश्न, मां मोहन के ऐसे ऐसे कहने पर क्यों घबरा रही थी? मोहन के पेट में काफी दर्द हो रहा था, इसका कारण पता नहीं चल रहा था और वह कल स्कूल नहीं जा सकेगा, उसे बीमारी क्या हो गई, यह सोचकर मां का मन घबरा रहा था। फिर है प्रश्न नंबर तीन, इसने कहीं अनशंट तो नहीं खा लिया? वाक्य में अंटशंट का क्या मतलब हो सकता है? तो देखिए वाक्य में अंटशंट का मतलब होता है कि कुछ की कुछ गड़बड़ तो नहीं खा लिया, यानी कुछ बासी खाना तो नहीं खाया। फिर है प्रश्न नंबर चार, ऐसे ऐसे बीमारी को दूर करने के लिए मां ने क्या-क्या उपाय किए? लिखिए। मोहन की हालत देखकर मां मोहन की मां ने मोहन को हींग, चूरन, पीपरमेंट आदि दिया था, पर मोहन ठीक नहीं हुआ था। आपके घर में भी शायद ऐसा ही होता है ना, कई बार माँ आपको तरह-तरह के उपाय से आपकी बीमारी को ठीक करने का प्रयास करती होगी। आखिर माँ का मन होता ही ऐसा है। तो ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस से बचना है ना, तो अपने हाथों को साबुन और पानी से जरूर धोते रहिए और मास्क जरूर पहनिए, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।